रोज एक कहानी टेल्स आफ पंचतंत्र पंचतंत्र की कहानिया सात्वी कहानी गजराज वो मूशक राज प्राचीन काल में एक नदी के किनारे बसा नगर व्यापार का केंद्र था फिर आये उस नगर के बुरे दिन जब एक वर्ष भारी वर्षा हुई नदी ने अपना रास्ता बदल दिया लोगों के लिए पीने का पानी न रहा और देखते ही देखते नगर वीरान हो गया अब वो जगह केवल चूहों के लायक रह गई चारों और चूहे ही चूहे नजर आने लगे चूहों का पूरा सामराज्य ही स्थापित हो गया चूहों के उस सामराज्य का राजा बना मूशक राज चूहा चुहों का भाग्य देखो उनके बसने के बाद नगर के बाहर जमीन से एक पानी का सुरोत फूट पड़ा और वो एक बड़ा जलाशय बन गया नगर से कुछ ही दूर एक घना जंगल था जंगल में अंगिनत हाथी रहते थे उनका राजा गजराज नाम का एक विशाल हाथी था उस जंगल क्षेतर में भयानक सूखा पड़ा जीव जंतु पानी की तलाश में इधर उधर मारे मारे फिनने लगे बारी भरकम शरीर वाले हाथीयों की तो दुरदशा हो गई हाथीयों के बच्चे प्यास से व्याकुल होकर चिलाने और दम तोड़ने लगे गजराज खुद सूखे की समस्या से चिंतित था और हाथीयों का कष्ट जानता था एक दिन गजराज के मित्र चील ने आकर खबर दी कि खंडहर बने नगर के दूसरी और एक जलाशय है कजराज ने सबको तुरंथ उस जलाशय की और चलने का आधेश दिया सहेकडों हाथी प्यास बुझाने डोलते हुए चल पड़े उन्हें खंडहर बने नगर के बीच से गुजरना पड़ा हाथियों के हजारों पैर चूहों को रौंदते हुए निकल गए हजारों चूहे मारे गए खंडहर नगर की सडगें चूहों के खून मांस के कीचर से लथ पत्थ हो गई मुसीबत यही खत्म नहीं हुई हाथियों का दल फिर उसी रास्ते से लोटा हाथि रोज उसी मार्ग से पानी पीने जाने लगी काफी सोचने विचारने के बाद मुशक राज के मंत्रियों ने कहा महराज आपको ही जाकर गजराज से बात करनी चाहिए वो दयालू हाथि है मुशक राज हाथियों के वन में गया एक बड़े पेड़ के नीचे गजराज खड़ा था मुशक राज उसके सामने के बड़े पत्थर के ऊपर चढ़ा और गजराज को नमस्कार करके बोला गजराज को मुशक राज का नमस्कार हे महान हाथि मैं एक निवेदन करना चाहता आवाज घजराज के कानों तक भी नहीं पहुँच रही थी दयालू घजराज उसकी बात सुनने के लिए नीचे बैठ गया और अपना एक कान पत्थर पर चड़े मूशक राज के निकट ले जाकर बोला नन्हे मिया आप कुछ कह रहे थे क्रपया फिर से कहिए मूशक राज बोला हे घजराज मुझे चूआ कहते हैं हम बड़ी संख्या में खंड़र बनी नगरी में रहते हैं मैं उनका मूशक राज हूँ आपके हाथी रोज जलाशे तक जाने के लिए नगरी के बीच से गुजरते हैं हर बार उनके पैरों तले कुचले जाकर हजारों चूहे मरते हैं ये मूशक संहार बंद न हुआ तो हम नश्ट हो जाएंगे गजराज ने दुख भरे स्वर में खा मूशक राज आपकी बात सुन मुझे बहुत शोक हुआ हमें ग्यान ही नहीं था कि हम इतना अनर्थ कर रहे हैं हम नया रास्ता ढून लेंगे मूशक राज कृतक गिता भरे स्वर में बोला गजराज आपने मुझ जैसे छोटे जीव की बात ध्यान से सुनी आपका धन्यवाद गजराज कभी हमारी जरूरत पड़े तो याद जरूर कीजिए गा गजराज ने सोचा कि ये नन्ना जीव हमारे किसी काम के आएगा सो उसने केवल मुशक राज को विदा कर दिया कुछ दिन बात पडोसी देश के राजा ने सेना को मजबूत करने के लिए उसमें हाथी शामिल करने का निर्णे लिया राजा के लोग हाथी पकड़ने आए जंगल में आकर वे चुपचाप कई प्रकार के जाल बिछा कर चले जाते थे सैकडों हाथी पकड़ लिए गए एक रात हाथियों के पकड़े जाने से चिंतित गजराज जंगल में घूम रहे थे कि उनका पैर सूखी पत्यों के नीचे चल से दबा कर रखे गए रस्टी के फंदे में फंस जाता है जैसे ही गजराज ने पैर आगे बढ़ाया रस्टा कस गया रस्टे का दूसरा सिरा एक पेड़ के मोटे तने से मजबूती से बंधा था गजराज चिंगार ने लगा उसने अपने सेवकों को पुकारा लेकिन कोई नहीं आया कौन फंदे में फसे हाती के निकट जाएगा एक युवा जंगली भैसा गजराज का बहुत आधर करता था जब वो भैसा छोटा था तो एक बार वो उस गड़े में जाए गिरा था उसकी चिलाहट सुनकर गजराज ने उसकी जान बचाई थी चिंगार सुनकर वो दोड़ा और फंदे में फसे गजराज के पास पहुँचा गजराज की हालत देखकर उसे बहुत धक्का लगा वो चीखा ये कैसा अन्याय है गजराज बताईए क्या करूँ मैं आपको छुडाने के लिए अपनी जान भी दे सकता हूँ गजराज बोले बेटा तुम बस दोड़ कर खंडर नगड़ी जाओ और चूम के राजा मुशक राज को सारा हाल बताना उससे कहना कि मेरी सारी आस तूट चुकी है भैसा अपनी पूरी शक्ति से दोड़ा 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 और मुशक राज के पास गया और सारी बात बताई मुशक राज तुरंत अपने 20-30 सैनिकों के साथ भैसे की पीठ पर बैठा और शीग रही गजराज के पास पहुचा चूहे भैसे की पीठ पर से कूद कर फंदे की रसी कुतरने लगे कुछ ही देर में फंदे की रसी कट गई और गजराज आजाद हो गए इस कहानी से हमें सीख मिलती है कि आपसी सदभाव और प्रेम सदा ही एक दूसरे के कश्टों को हर लेते हैं